Hey guys welcome to my channel आज हम लोग बनाएँगे कच्चे पपैया का डेजर्ट वो भी जामुन, पपैया जामुन जिसको बोलते हैं। इतना टेस्टी है, आप गुलाब जामुन से भी ज़्यादा टेस्टी है। दो कप चीनी ऐड किया है मैंने और दो कप पानी ऐड कर दूँगी इसमें। और फिर आप इसको अच्छे तरीके से बॉयलिंग में छोड़ देना। आप इसको बॉयल करना है जब तक वो एक तार ना बने। इस बीच में मैं एक लेमन का पीस ऐड कर रही हूँ इसमें। लेमन का पीस लेमन का पीस डालने से जितना भी चीनी का डस्ट होता है, गंदापन होता है वाइट वाइट निकलता है, वो सब क्लीन होके साइड में आ जाएगा। और अभी हम लोग डालेंगे इलायची कूट के दो तीन इलायची आप कूट के डाल दीजिए। फिर लेमन को दो तीन मिनट के बाद आप लेमन को निकाल लीजिए। और इसके साथ जितना भी वाइट वाइट आप साइड में देख रहे हैं, वो सब आप क्लीन कर दीजिए। जो शुगर सिरप है, वो बहुत ही क्लीन हो जाएगा और बहुत ही आप देख सकते हैं, इतना सुंदर दिखने लगेगा। और अगर आप लेमन नहीं है तो आप थोड़ा सा मिल्क ऐड कर सकते हैं। तो मिल्क से भी शुगर बहुत क्लीन हो जाता है। तो आप एक तार हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अभी हम लोग इसको निकाल देंगे। एक तार होने के बाद ही आपको निकालना है और फिर इसको आपको ठंडा करना है। एक साइड में आप निकाल के इसको रख दीजिए। फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे पपैया से डेजर्ट बनाना। तो ये है पपैया, मैंने एक रो पपैया लिया। पहले हम लोग पपैया को काट लेंगे सामने से। काटने के बाद हम इसको दो पीस में कर लेंगे। बीच में से आप इसको काट लीजिए। आप चेक कर लीजिए इसमें सीड वगैरह है या नहीं। अगर सीड है, मेरे इसमें तो सीड नहीं है। अगर सीड है, सीड निकाल दीजिए। फिर इसको अच्छी तरीके से हम लोग छिलका निकाल लेंगे। आपको अच्छे तरीके से छिलका निकालना है, पूरा ग्रीन निकालना है। ग्रीन रहने मत दीजिए, पूरा पपैया का छिलका अच्छे तरीके से निकाल के इसको पीसेस कर लीजिए। लॉन्ग लॉन्ग पीसेस रहने दीजिए और अंदर सबको अच्छे तरीके से क्लीन करना है। जितना भी सफ़ेद वाला बॉर्डर्स दिख रहा है वो आपको क्लीन करके फेंकना है। फिर अब फिर अब हम लोग पानी में रखेंगे कम से कम दो तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे दो तीन बार। वॉश करके फिर हम लोग इसको ग्रेट कर लेंगे। आपको ग्रेट करना है, बहुत ही पतले वाला ग्रेटर से ग्रेट करना है, ये आपको ध्यान में रखना है। बहुत ही पतले जो ग्रेटर होते हैं, दो तीन रहता है, तो मैं सबसे जो पतले वाले हैं, आप देख सकते हैं पतले पतले ग्रेट करना है। और अभी हम लोग सब ग्रेट कर लेंगे। पपैया आप देख सकते हैं ग्रेट कर चुकी हूँ मैं अभी सबको। और फिर एक बाउल में ले लेंगे हम सब पपैया को। यहाँ पे दो कप पपैया है तो आपको एक कप ग्रेटेड कोकोनट लेना है, फ्रेश कोकोनट लेना है। तो मैं एक कप फ्रेश कोकोनट मैं ऐड कर रही हूँ इसमें और फिर अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है। हाथ से आप अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए।
अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम लोग कॉर्नफ्लोर लेंगे। कॉर्नफ्लोर आप आपको चार से फाइव टी स्पून आपको ऐड करना है, four to five teaspoon add करना है। और फिर इससे जितना भी पानी है, पानी निकल सकता है कोकोनट और पपैया से, तो उस हिसाब से आपको कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। मैं फोर टी स्पून से फाइव टी स्पून ऐड किया है और फिर इसको अच्छी तरीके से हम लोग मिक्स कर लेंगे। जैसे ये पूरा जैसे बॉल्स बनने में इजी हो, कॉर्नफ्लावर डालने से आपको बॉल बनाने में इजी हो जाएगा। फिर हम लोग इसको कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुका है। फिर अभी हम कोशिश करेंगे इसको छोटे-छोटे बॉल्स बनाने के लिए। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है और मैं अभी इसको लेके छोटे-छोटे बॉल्स बना लूँगी। सेम प्रोसेस में आपको सबको बॉल्स बनाना है, छोटे-छोटे बॉल्स, ज़्यादा बड़े बॉल्स मत बनाना आप, क्योंकि इसको डीप फ्राई करना है तो सेम रिपीट करना है हमको, सेम छोटे-छोटे बॉल्स बनाना है। अगर बॉल्स अच्छी तरीके से नहीं बन रहा है तो हाथ में आप थोड़ा सा पानी लगा लेना और फिर आप बॉल्स बना लेना। तो मैंने अभी सब पपैया को बॉल्स बना लिया। इसमें आपको चीनी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको कॉर्नफ्लावर और कोकोनट और रॉ पपैया ही चाहिए। फिर हम लोगों ने ये कंप्लीट हो चुका है बॉल्स बनाना। अब हम लोग इसको फ्राई करेंगे। डीप फ्राई के लिए मैंने हाफ लीटर ऑयल ले लिया। रिफाइंड ऑयल आपको चाहिए, आप घी में भी तल सकते हैं। तो मैं फ्राई कर रही हूँ ऑयल में। धीरे आपको मीडियम फ्लेम में आपको कुक करना है। अगर आप लो फ्लेम करेंगे तो ये पूरा खुल जाएगा और अगर आप हाई फ्लेम में कुकिंग करेंगे तो ये पूरा जल जाएगा। आपको बीच का ही ध्यान में रखना है, मीडियम फ्लेम में कुक करना है। हम लोग अभी मीडियम टू लो फ्लेम में धीरे धीरे कुक करेंगे और जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो तब तक आपको कुक करना है। धीरे धीरे आप देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो रहा है और बीच बीच में आपको इसको चेंज भी करना है। अगर एक साइड में कुकिंग होगा तो वो जल जाएगा। आपको सबको धीरे धीरे करके आपको हिलाना है, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और फ्राई करना है। थोड़ा सा डीप कलर करना है क्योंकि अगर शुगर सिरप में डालेंगे तो ये थोड़ा सा लाइट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ब्राउन कलर हो चुका है और शुगर सिरप में इमीडिएटली मुझे डालना है। यहाँ से ऑयल से आपको निकालना है और शुगर सिरप सामने में आप रखिए, इमीडिएटली इसको डिप करना है।
गरम गरम डीप करने से जितना भी शुगर सिरप है वो पपैया का अंदर चला जाएगा और ये बहुत ही सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी लगता है खाने में। तो मैं नेक्स्ट बैच सेम तरीके से फ्राई करूँगी, फिर से मीडियम टू लो फ्लेम में आपको कुक करना है। पहले मीडियम फ्लेम, उसके बाद लो फ्लेम में ब्राउन होने तक आपको कुक करना है। तो मैं ऐसे करके सब पपैया को कुक कर लूँगी। ये पपैया कुक करने के बाद जब भी आप सिरप में डालें, आप इसको कवर करके बाहर में छोड़ सकते हैं कम से कम एक या दो घंटे के लिए। उसके बाद आप फ्रीज में अंदर डाल दीजिए। चिल्ड करके खाने में बहुत ही मज़ा आता है। नेक्स्ट बैच भी आप देख सकते हैं हो चुका है गोल्डन ब्राउन, इसको भी मैं निकाल लूँगी। ये बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी है, गुलाब जामुन से भी ज़्यादा टेस्टी है ये। नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं पूरा अंदर सिरप हो, अंदर सिरप घुस गया है और टेस्टी है खाने में। आप मेरे रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, कमेंट लाइक शेयर ज़रूर करना। अगले वीडियो में फिर से मिलती हूँ। Bye bye.